नमस्कार, हमारा नाम है समरीन और आपने देखना शुरू कर दिया है Live Cities. देखिए, शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक लगातार सुर्खियों में बने रहते हैं। आपको मालूम है कि के के पाठक कभी अपने निर्देशों की वजह से तो कभी अपने निर्णय की वजह से लगातार सुर्खियां बटोरते रहते हैं। और अब के के पाठक ने एक और बड़ा नोटिस जारी कर दिया है। आपको बता दें कि के के पाठक ने सभी जिला पदाधिकारियों को बड़ा नोटिस जारी कर दिया है और साफ-साफ कह दिया है कि अब आप लोगों को क्या करना होगा। आपको बता दें कि वैसे शिक्षक जो निरीक्षण के बाद विद्यालय से गायब हो जाते हैं, वैसे शिक्षकों के लिए के के पाठक ने बड़ा निर्देश जारी कर दिया है। आपको बता दें कि इस नोटिस के जरिए के के पाठक ने बता दिया है कि हमें सब मालूम है, बता दिया है कि हमें मालूम है कि कुछ ऐसे भी शिक्षक हैं जो निरीक्षण के बाद स्कूल से, विद्यालयों से गायब हो जाते हैं और हमारी टीम ने वैसे शिक्षकों को पकड़ा भी है और अब हम इसको लेकर एक बड़ा कदम भी उठाने जा रहे हैं। वो कदम क्या है, के के पाठक ने नोटिस में क्या कुछ कहा है, सबसे पहले आप के के पाठक का वो नोटिस देखिए। आपको बता दें कि के के पाठक ने सभी जिला पदाधिकारियों को बड़ा नोटिस जारी किया है। देखिए, साफ-साफ इस नोटिस में लिखा हुआ है कि आप अवगत हैं कि 1 जुलाई 2023 से विभागीय अनुश्रवण व्यवस्था स्थापित है, जिससे काफी बेहतर परिणाम सामने आ रहे हैं। शिक्षकों की उपस्थिति बढ़ी है और विद्यालय अब समय से खुल रहे हैं। इस व्यवस्था के तहत लगभग चालीस हजार विद्यालयों का प्रतिदिन निरीक्षण भी हो रहा है और अनुपस्थित पाए गए शिक्षक अध्यापकों का वेतन भी काटा जा रहा है। देखिए, उसके बाद उन्होंने साफ-साफ कहा है कि कई प्रधानाध्यापकों पर भी कार्रवाई हो रही है, लेकिन किंतु इस अनुश्रवण में कुछ और बातें भी सामने आई हैं। देखिए, क्या बातें सामने आई हैं जिसका जिक्र किया है के के पाठक ने। साफ-साफ कहा है कि अनुपस्थित शिक्षक द्वारा प्राय व्हाट्सएप पर ही अपना अवकाश का आवेदन भेजा जाता है, ये स्वीकार्य नहीं है। बड़ी बात कह दी है कि व्हाट्सएप पर अगर आप अवकाश का आवेदन भेज रहे हैं तो इसे कतई स्वीकार नहीं किया जाएगा।
साफ उन्होंने आगे ये भी कहा है कि अवकाश का आवेदन भौतिक रूप से विद्यालय पहुंचना चाहिए ताकि पदाधिकारी ये देख सके कि आवेदन किस तारीख को दिया गया है और किस तारीख को स्वीकृत हुआ है। अतः सभी जिला शिक्षा पदाधिकारी को सूचित किया जाता है कि किसी भी शिक्षक का आवेदन आप व्हाट्सएप पर ना लें। देखिए, दूसरी बड़ी बात भी कही गई है। क्या कहा गया है? हम प्रायः विद्यालय का निरीक्षण दिन में एक ही बार करते थे। अनुशासनहीन शिक्षकों के बारे में ये पता चला है कि वो निरीक्षण होने के बाद समय से पहले ही स्कूल से निकल जाते हैं, विद्यालय से नदारद हो जाते हैं। ऐसे कुछ मामले हमारे पदाधिकारियों ने पकड़े भी हैं। जब ये शिक्षक समय से पहले ही निकल गए तब वहां पर निरीक्षण की टीम भी पहुंची थी। शिक्षकों में ये प्रवृत्ति इसलिए देखी जा रही है क्योंकि वे जानते हैं कि विद्यालयों का निरीक्षण दिन में सिर्फ एक ही बार होता है, यानी विद्यालय निरीक्षण का समय अब प्रेडिक्टेबल हो गया है। अतः हमें इस इंस्पेक्शन की प्रेडिक्टेबिलिटी को देखना होगा और हमें इसे अनप्रेडिक्टेबल बनाना होगा। बड़ी बात कही है के के पाठक ने। देखिए, साफ साफ कह दिया है कि ऐसा करने के लिए आपको निरीक्षण रोस्टर को सुधारना होगा और विद्यालयों को निम्नलिखित तीन श्रेणियों में रखना होगा। तीन श्रेणियों में बांट दिया गया है। श्रेणी का क्या है? वैसे विद्यालय जहां निरीक्षण पहली पाली में हो वो निरीक्षण सुबह नौ से बारह बजे के बीच में हो। श्रेणी खा भी है, वैसे विद्यालय जहां पर निरीक्षण दूसरी पाली यानी कि दो बजे से पांच बजे के बीच में हो। और आपको बता दें कि इसमें श्रेणी गा भी है, वैसे विद्यालय जहां दोनों पालियों में निरीक्षण हो। ऐसा करने में हम स्कूल इंस्पेक्शन की अनप्रेडिक्टेबिलिटी को बढ़ा सकते हैं। देखिए, उन्होंने साफ-साफ कह दिया है कि आपको रोस्टर को जो है रैंडम रखना होगा, गोपनीय रखना होगा। साथ ही अब निरीक्षण रोस्टर मासिक ना बनाकर साप्ताहिक बनाना होगा। इसी प्रकार रोस्टर को प्रत्येक सप्ताह रैंडमाइज भी करना होगा। तो आपने सुना है कि के के पाठक ने अब क्या कह दिया है, बड़ा आदेश जारी कर दिया है। और बड़ा आदेश जारी करते हुए क्या कहा है आपने सुना है, यानी कि के के पाठक के इस आदेश के आने के बाद शिक्षकों में हड़कंप मचना अब तय समझिए। देखिए, के के पाठक ने पकड़ लिया था, कई ऐसे शिक्षक हैं जो विद्यालय से समय से पहले ही निकल जाते हैं और अब के के पाठक ने बड़ा आदेश जारी कर दिया है। तो अब देखना है कि आगे इस मामले में क्या कुछ होता है। लेकिन इस तरह के तमाम अपडेट्स के लिए ऐसे ही हमारे साथ बने रहिएगा और देखते रहिएगा Live Cities. बहुत शुक्रिया।